जय भगवान, मैं दीपक सोना जी। आज इस वीडियो में आपको Uric Acid कैसे कम किया जाए। जब Uric Acid बढ़ जाता है तो हमारे हील एड़ी में दर्द शुरू हो जाता है, पैर के अंगूठे के बाजू में हड्डी है वो बढ़ बढ़ जाती है, उसमें पेन होता है, हाथों की रिस्ट में पेन होता है, बहनें माताएँ आटा बांधने में बहुत तकलीफ होती है, बहुत पेन होता है, एक या नस भी पेन होता है उसकी तरह, उसकी वजह से एक यहाँ नस है हाथ के कलाई में होता है, बहुत पेन होता है, अंगुलियों में सूजन आ जाती है, और दूसरा कभी-कभी एल्बो में, टेनिस एल्बो में पेन होता है। तो इसका सादा उपचार है, एक लीटर पानी में दो चम्मच कच्चा जीरा कूट के डाल के उसको पाँच सात मिनट बॉईल करिए, फिर ठंडा हो जाए छान के रखिए, जब भी प्यास लगे थोड़ा-थोड़ा पीते रहिए। और उसके बाद अभी समझो आपका दर्द कम है, Uric Acid थोड़ा मात्रा में बढ़ गया है, तो आधा लीटर में एक चम्मच कच्चा जीरा डाल के उबाल के छान के पानी पीते रहिए, तो आपको उसमें बहुत फ़ायदा हो गया। अभी Uric Acid ना हो इसके लिए आगे हमें तीखे तले हुए पदार्थ, चटपटे पदार्थ नहीं खाने चाहिए, फास्ट फूड से अवॉइड करना चाहिए। अगर हमें हो गया है तो उसके जो पॉइंट्स, जो हमारे Uric Acid के पॉइंट से कैसा है, हम उसको मिरर पॉइंट बोलते हैं। समझो आपको ये कलाई में दुख रहा है तो दूसरे हाथ की कलाई में ऐसा प्रेस करते हैं, दो मिनट तक प्रेस करते रहिए, इसको मिरर पॉइंट कहते हैं, प्रतिबिंब पॉइंट ऐसा ये। अभी आपको एल्बो में पेन हो रहा है ये हाथ में, तो वो हाथ के एल्बो में प्रेस करते रहिए। अंगुलियों में सूजन आ गई है, पेन होता है, दूसरी अंगुली में ऐसा प्रेस करते रहिए तो आपको तुरंत फ़ायदा होगा। और पैरों की अंगुली में तीसरी अंगुली है, हील में पेन हो तो तीसरी अंगुली के ऊपर टॉप में नाखून के पीछे दबाते रहिए तो उसको आपको राहत मिलेगी। जय भगवान।